भारतीय बाजार में वाहन निर्माताओं की ओर से लगातार नए मॉडल्स के साथ मौजूदा मॉडल्स को अपडेट किया जाता है। इसी क्रम में यामाहा की ओर से ऑफर किए जाने वाले Ray ZR street rally scooter को नए फीचर्स के साथ लॉन्च किया गया है। इसमें नए रंग को भी दिया गया है। स्कूटर की कीमत क्या रखी गई है, हम आपको इस खबर में बता रहे हैं। नए फीचर्स के साथ हुआ लॉन्च। यामाहा की ओर से Ray ZR street rally scooter को नए फीचर्स के साथ लॉन्च कर दिया गया है। इस स्कूटर में नए फीचर्स के साथ नए रंग को भी शामिल किया गया है, जिसके बाद इसे खरीदना एक बेहतर विकल्प बन सकता है। मिले ये फीचर्स। कंपनी की ओर से इस स्कूटर में आंसर बैक और एलईडी डीआरएल जैसे फीचर्स को जोड़ा है। आसन बैक फीचर के कारण भीड़-भाड़ वाली जगह पर सिर्फ एक बटन दबाकर स्कूटर की स्थिति की जानकारी ली जा सकती है। वहीं एलईडी डीआरएल के कारण सड़क पर ज्यादा बेहतर तरीके से मौजूदगी को दर्शाया जा सकेगा। कितना दमदार इंजन। कंपनी की ओर से इसके इंजन में किसी भी तरह का बदलाव नहीं किया गया है। इसमें पहले की ही तरह 125 सीसी का एफआई हाइब्रिड तकनीक वाला इंजन मिलेगा, जिससे इसे 8.2 पीएस की पावर के साथ 10.3 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। Yamaha Ray ZR street rally scooter colours. नए फीचर्स के अलावा इसे साइबर ग्रीन जैसे नए रंग के साथ लाया गया है। साइबर ग्रीन के साथ ही इसमें दो और रंगों के विकल्प के तौर पर आइस फ्लूओवर मिलियन और मेट ब्लैक जैसे रंग ऑफर किए जाते हैं। कितनी है कीमत? कंपनी की ओर से नए फीचर्स के साथ Yamaha Ray ZR street rally scooter को अट्ठानवे हजार एक सौ तीस रुपये की एक शोरूम कीमत Yamaha Ray ZR street rally scooter price पर लॉन्च किया गया है। किनसे है मुकाबला? यामाहा की ओर से इस स्कूटर को 125 सीसी सेगमेंट में ऑफर किया जाता है। इस सेगमेंट में होंडा एक्टिवा 125, सुजुकी एक्सेस 125, सुजुकी बर्गमैन स्ट्रीट 125, टीवीएस जुपिटर 125, टीवीएस एन टॉक जैसे स्कूटर से इसका सीधा मुकाबला होता है।